अरुन कुमार ने लिखा है प्रणाम अनंत्स्री किसी से प्रभावित होना या सम्मोहित होने में क्या अंतर है अरुन जी आम तोर से हम प्रभावित ही होते हैं किसी से सम्मोहित एक organized situation है आयोजित अवस्ता है इसलिए उसको सम्मोहन नहीं कहेंगे प्रभाव कम या जादा कह सकते हैं हम किसी से बहुत ज़्यादा प्रभावित हैं लेकिन बहुत ज़्यादा प्रभावित को ही लोग ये सब दूपीओ कर लेते हैं हम उससे सम्मोहित है स्थम्मोहन एक हमारे मन की अलग प्रक्रिया है जब हम कुछ सुझावों के माध्यम से अपने मन में एक अलग अवस्था निर्मित करते हैं वो स्थम्मोहन है तो किसी से स्थम्मोहित होना क्योंकि ये तो आयजित होगी स्थम्मोहन के अवस्था तभी होगी लेकिन ही तो हम ने ही उसके प्रभाव में अपने को डाला है तो बस्तुते वहाँ पर वो समोहन की चीज नहीं घटी है ये ज़्यादा प्रभाव हो सकता है, गहरा प्रभाव हो सकता है काफी अपनी छाप छोड़ने वाला प्रभाव हो सकता है तो वो सब है और इसलिए हम उससे कभी भी बाहर होते है समोहन से बाहर होने के सुझाओ कहीं और से आते है तो इसलिए जैसे कई बारे हम आम उदाहरन में भी देखते हैं कि कोई किसी को समोहित कर लेता है हम किसी के उसमें समोहन में चले जाते हैं नहीं जाते, यह शब्द हैं, उप्योग किये शब्द हैं, अच्छे सब्द हैं, मोहित हो गए, मतलब हम आकर्षित हो गए, यूँ देखा जाए सम्मोहन, सब्द भी अपने में बड़ा सुन्दर है, इसका नकरात्मक ढंक से लोग उप्योग करते हैं, भारत में देखिए स् समधी, सम्भोग, सम्विधान, संमोहन, सम्विधान क्या है, जो बहुँ विधान नहीं होए, जब दो लोग ऐसे सरीर मन के भोग में उतरते हैं, जो दोनों के लिए सम हो, सम्यक हो, संतुलित हो, तो सम हुआ, समाधी अतिरेक में हम ना हो, ना इस पार, ना इस द्रोपर, ना उस द्रोपर, बिलकुल मिडल पाथ पे, सम हो गए, समाधी हुए, सम मोहन, वो सब्द है, जब मोह तो है, आकर्षन तो हुआ, लिकिन वो सम है, संतुलित है, आकर्सित होने को सम्मोहन कहते हैं लेकिन हम उसको नकरात्मक धंग से उपयोग करते हैं नकरात्मक धंग से हैं कि हम तो बिलकुल पकड़ गए आपसेज्ड हो गए उसको हम इंगलिस में कहेंगे आपसेशन आपसेशन को टरंसलेट करेंगे ग्रस्तता ग्रस्तता सम्मोहन नहीं है जैसे हम किसी ब्यक्ति को लेकर आपसेज्ड हो सकते हैं प्रभावित हैं और आपसेज्ड हैं तो प्रभावित हुआ और आपसेज्ड ग्रस्त हुआ ग्रस्तता हो गए मनोरोग हो गया कि हम बस उसकी बातों उसके जीवन ब्यक्तित बेवार से घर्ष्ट हो गए सम्मोहित नहीं हुए क्योंकि सम्मोहित अगर हम होंगे तो हमारे जीवन में एक खिला गटा जाएगी आकर्शन में एक संतुलन पैदा हो चुका होगा तो इसलिए किसी के सम्मोहन में तो हम बहुत कम पढ़ते हैं कभी कभार कोई किसी के सम्मोहन में होता है मोहन यहीं आकर्शन शब्द है आकर्शन तो घटा है लेकिन वो ग्रष्टता नहीं बनी आप्शेशन नहीं बना है लेकिन आकर्शन को इनकार भी नहीं किया है तो हम दो दिशाओं में रहते हैं जीवन में या तो हम बिल्कुल फ्रीज हो जाते हैं पत्थर जैसे हमें किसे कोई मतलब नहीं लेना देना नहीं या हम बिल्कुल गरस्त हो जाते हैं बिल्कुल किसी के उपर बिल्कुल चिपक जाना जोक की तरह उजाहरन की तरह समझें जोक वाला भोते हैं अब फिट नहीं हो रहा है लेकिन वैसे ही जैसे कि हम बाहर से किसी चीज को बिलकुल गरस्त होकर पकड़ लेते तो प्रभाव और गरस्तता के धरातल तो लोगों के जीवन में होते हैं यहीं की obsession और attraction यह चीजे तो बनती हैं लेकिन यह जो सम्मोहन है यह तो बड़ी virtue है यह कभी कभी घटती है कि हम आकर्शित तो होए किसी की प्रती अगर हम बह रहे थे उसकी तरब तो बहना नहीं रोका हम पथरा नहीं एक थाकें पत्थरा जाते हमने बहने दिया लेकिन बहने में हम बहे ही नहीं गए संतुलित बने रहे सम्म बने रहे तो वो आकर्शन जो हमें अपने भीतर ठहराये रखता है वो सम्मोहन है यह तो उपलब दी है कभी कभी दो लोगों के बीच घटती है किसी के बीच किसी गुरू शिस्ति के बीच किसी किसी भी सम्मन्द में आमतर से दो इस्तितिया है अट्रेक्शन और अप्शेशन आकर्शन और गर्ष्टता किसी अट्रेक्शन और अटती है किसी बीच Viral कि मैंवम햌 झाल झाल